हेलो फ्रेंड्स, जय हिंद। स्वागत है आपका आपके अपने चैनल HOME TUITION पे। दोस्तों, हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन पंचकुला की तरफ से बड़ी अपडेट आ रही है। जहां दोस्तों HSSC के चेयरमैन भोपाल सिंह खदरी साहब ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। जहां दोस्तों रेजिग्नेशन दे दिया है इन्होंने और अभी अभी अपडेट आई है। अब नया चेयरमैन कौन बनेगा ये अभी तक कंफर्म नहीं है, लेकिन फिलहाल जो अपडेट है, हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के जो चेयरमैन भोपाल सिंह खदरी साहब हैं, इन्होंने अपने पद से अभी अभी इस्तीफा दे दिया और ये माना जा रहा है कि मुख्यमंत्री के बदलने से इन्होंने भी अपने पद से रिजाइन कर दिया है। तो क्या है पूरी अपडेट जानने के लिए वीडियो को ध्यान से और पूरा देखिए। दोस्तों, अगर आप हरियाणा पुलिस कांस्टेबल या सीटी 2024 की तैयारी कर रहे हैं तो दोस्तों हम आज रात से आपके साथ मैथ की क्लास लेके आएंगे रात को 9 बजे। आप हमारे चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, क्योंकि हम भी अब हरियाणा पुलिस और हरियाणा सीटी के लिए मैथ और रीजनिंग की क्लास में आपको डेली बेसिस पे शुरू करने वाला हूं। तो अगर आप हरियाणा पुलिस या सीटी की तैयारी करने वाले एस्पिरेंट हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और लेटेस्ट अपडेट भी हम आपको यहाँ पे प्रोवाइड करते रहते हैं। तो दोस्तों अपडेट ये निकल के आ रही है कि भोपाल सिंह खदरी साहब ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है और यहां पे आप देख सकते हैं पूरी अपडेट। अभी की अपडेट है, HSSC चेयरमैन ने दिया इस्तीफा, ठीक है। सीएम के बदलने के बाद लिया फैसला, इनको लगा, क्योंकि एक चीज आप ये अच्छे समझ लीजिए कि जब तक देखो बहुत सारे लोग कहेंगे कि चेयरमैन बदल गया बहुत कुछ अच्छा हो जाएगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। भाई चेयरमैन के हाथ में कुछ नहीं होता है, चेयरमैन एक एक पद होता है, ठीक है। सरकार के तालमेल से काम होते हैं। अगर सरकार की इच्छा शक्ति नहीं है भर्तियों को पूरी करवाने की तो चेयरमैन कुछ भी नहीं कर सकता, ठीक है। ये HSSC नहीं है कि जो स्वतंत्र रूप से काम करती है, ये HSSC है जो हरियाणा सरकार के अंडर में काम करती है। तो जब जब तक सरकार की इच्छा शक्ति नहीं होगी भर्तियों को पूरी करवाने की, तब तक चेयरमैन बदलने से कुछ भी नहीं होगा, ठीक है। लेकिन फिलहाल की जो अपडेट है वो पढ़ लेते हैं। तो यहां पे आप देख सकते हो पूरी अपडेट ये है, ठीक है। इस्तीफा इन्होंने भेज दिया है और ये पूरी अपडेट है कि भैया उनका ये फैसला हरियाणा में सीएम के बदलने के बाद आया। यहां सीएम मनोहर लाल खट्टर की जगह अब नायब सिंह सैनी मुख्यमंत्री बन चुके हैं। भोपाल सिंह जो खदरी साहब हैं, यमुनानगर के खदरी गांव, ठीक है। ये सवाल भी पूछा गया था पिछले एक पेपर में कि खदरी उनका गांव है कि गोत्र है, तो खदरी उनका गांव है, ठीक है। और एक सामान्य और साधारण किसान परिवार परिवार से बिलोंग करते थे। पहले गांव के सरपंच थे, सरपंच से फिर चेयरमैन इनको डायरेक्ट बना दिया गया, ठीक है। और आरएसएस से जुड़े हुए हैं, ठीक है। आठ विषयों में एमए है ना, पढ़े लिखे आदमी, आठ विषयों में इन्होंने एमए के साथ साथ विधि स्नातक यानी लॉ भी कर रखा है। बहुत सारे लोग इसका चुटकुला उड़ाएंगे, मजाक उड़ाएंगे, भाई तुम भी करके देख लो एक आधा एमए, एक आधा सब्जेक्ट में पता लग जाएगा ना। क्रेडिबिलिटी और वर्किंग प्रोफाइल दोनों चीजें अलग अलग होती है, ठीक है। कोई आदमी पढ़ा लिखा है, सम्मान कीजिए उस चीज का ना, पद का सम्मान होता है। ऐसे ही मतलब फूहड़ से चुटकुले बना के कोई फायदा नहीं होता है।
ठीक है, पढ़े लिखे हैं लेकिन हर चीज इनके कंट्रोल में नहीं होती है और कोई नया चेयरमैन आएगा वो भी एकदम से सब चीजें नहीं बदल देगा। जब तक सरकार नहीं चाहेगी तब तक कुछ भी पॉजिटिव देखने को नहीं मिलेगा, कुछ भी नेगेटिव देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि हर चीज जो है सरकार के रेफरेंस पे या सरकार के संकेत के आधार पे होती है। अगर सरकार ये कहे कि भैया तीन महीने में भर्ती पूरी करवा दो तो आयोग अपने आप करवा देगा, लेकिन सरकार खुद ही भर्तियों को लंबा खींचने की तैयारी में होती है तो फिर आयोग उसमें करेगा क्या और चेयरमैन क्या ही कर सकता है। ठीक है, तो ये चीज आप समझ के थोड़ा सा मैच्योर होने की कोशिश कीजिए। यहां पे एक बड़ी बात यह भी है कि इन्होंने अपनी बेटी की शादी में एक रुपए का दहेज लिया और ये बहुत बड़ी बात है कि बेटी, बेटी की शादी में नहीं, भारती का विवाह हाल में चर्चा विषय बन रहा है, उन्होंने अपनी बेटी की शादी भाजपा नेता और पानीपत जिला महामंत्री समालखा के कृष्ण छोकर के एसआई बेटे गौरव के साथ की थी। ठीक है, और यहां पे वर पक्ष ने दहेज के रूप में एक रुपए लिया और दो नारियल लिए थे, तो ये बहुत बड़ी बात है। ठीक है, दोनों ही परिवार यहाँ पे संपन्न रहे, तो हरियाणा में एक नए संकेत, एक नया संदेश देने की यहाँ पे कोशिश हुई कि खाली दहेज से ही हर चीजें नहीं होती है, तो ये प्रशंसनीय काम है। तो यहाँ पे जो बड़ी अपडेट है वो ये है कि भैया हरियाणा के जो हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन के कमीशन के जो चेयरमैन है भोपाल सिंह खदरी, उन्होंने अपना त्याग पत्र है वो भेज दिया है और शाम तक अपडेट आ जाएगी या कल तक आपको पता लग जाएगा कि नया चेयरमैन कौन बनता है। ठीक है, और फिलहाल अपडेट इतनी है। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए और रात नौ बजे आप हमारे साथ जुड़ेंगे मैथ की क्लास के साथ Haryana Police CONSTABLE और सीटी 2024 के लिए। चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए और वीडियो को लाइक जरूर करेंगे। धन्यवाद, जय हिंद।